बच्चों, क्लास टेंथ की मैथ्स की क्लास में आप सबका स्वागत है बच्चों। और हम चैप्टर थ्री दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म जो है वो हम पढ़ रहे थे। प्रश्नावली 3.5 जो है हम लोगों ने स्टार्ट कर दी थी और 3.5 का क्वेश्चन नंबर टू से आज हमें पढ़ना है। बच्चों, इसका दूसरा क्वेश्चन है, दूसरे का पहला पार्ट है, ए और बी के किन मानों के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। यानी ए और बी के किन मानों के लिए जो है अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे और ये हमारे पास में दो रैखिक समीकरण युग्म दिए गए हैं। हमें इनका इसमें से ए और बी का मान ज्ञात करना है। बच्चों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो ये समीकरण दिए हुए हैं इसको इस तरफ लेके आएंगे और बराबर में ज़ीरो करेंगे। तो हमारे पास जो प्राप्त समीकरण होंगे two x plus three y minus seven equal to zero, ठीक, ये हमारा समीकरण नंबर एक हो गया। और a minus b into x plus a plus b into y और माइनस ये पूरा इस तरफ लेके आएंगे तो three a plus b minus two equal to zero, ये हमारा हो गया समीकरण नंबर दो। समझ में आया बच्चों? कुछ नहीं किया है हमने, पक्षांतरित किया है और दूसरी तरफ इक्वल टू क्या रखा हुआ है बच्चों, बराबर ज़ीरो के रखा हुआ है। अब हमें क्या करना है, समीकरण एक और दो की तुलना जो है व्यापक समीकरण से करेंगे, ठीक। तो समीकरण युग्म की तुलना, उक्त समीकरण युग्म की तुलना सारे प्रश्नों में बच्चों इसी तरीके से करना है। A one x plus b one y plus c one equal to zero व a two x plus b two y plus c two equal to zero से करने पर करने पर अब हम इसकी तुलना करेंगे तो अब a one a two b one b two c one c two का मान हमें प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए आइए देखते हैं, ए वन बराबर क्या आ जाएगा, यक्स का गुणांक टू, बी वन बराबर थ्री और सी वन बराबर क्या आ जाएगा, माइनस सेवन, ठीक है। और उसी तरीके से ए टू बराबर क्या आ जाएगा, ये पूरा ए माइनस बी, ठीक, और बी टू बराबर क्या आ जाएगा, ए प्लस बी, और सी टू बराबर क्या आ जाएगा, ये सब में आग बगल में कॉमा लगा दीजिएगा बच्चों, बराबर आ जाएगा माइनस कोष्टक के अंदर three a plus b minus two, ठीक है, three a plus b minus two, ये इस तरीके से हमारे पास मान प्राप्त हो गए। बच्चों अब प्रश्न में ये कह रहा है कि ये समीकरण युग्म जो है उनके जो हल हैं वो अपरिमित रूप से अनेक हल हैं। तो उसके लिए अपरिमित रूप से अनेक हल होने के लिए हमारे पास क्या शर्त है, हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा था A one upon A two बराबर B one upon B two और वो C one upon C two के बराबर होना चाहिए। ये देखिए बच्चों, हम लोगों हम लोगों ने पहले लेक्चर में, पिछले लेक्चर में पढ़ा था ना, तीन स्थितियाँ थी हमारे पास में, A one upon A two बराबर नहीं है तो अद्वितीय हल होगा बी टू के, ठीक है। अगर बराबर है लेकिन सी वन सी टू के बराबर नहीं है तो कोई भी हल नहीं प्राप्त होगा, लेकिन अगर तीनों बराबर हैं तो अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। तो प्रश्न में दिया अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे तो हमारे पास ये स्थिति जो है बनेगी, A one upon A two बराबर होगा B one upon B two के और C one upon C two के भी बराबर होगा। तो इसलिए यहाँ पर लिखना पड़ेगा कि अपरिमित रूप से अनेक हल हैं। यहाँ पे कारण लिख लीजिएगा कि समीकरण युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, ठीक है, इसलिए इसलिए ए ये बराबर ये होगा, ठीक है। अब क्या होगा बच्चों, A one upon A two करके देखिए तो two upon A two, A two की वैल्यू क्या है, ए माइनस बी बराबर किसके हो जाएगा, बी वन, बी वन की वैल्यू क्या है, थ्री अपॉन बी टू यानी ए प्लस बी, और C one upon C two तो सी वन की वैल्यू क्या है, माइनस सात, और सी टू की वैल्यू है माइनस कोष्टक के अंदर three A plus B minus two. समझ में आया, कुछ नहीं किया है, केवल हम लोगों ने मान रख दिया है, ठीक है। अब आइए हल करते हैं। तो सबसे पहले हम इसको इसके बराबर कर देंगे, फिर इसके बाद इसको इसके बराबर कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले इसे इसके बराबर रखते हैं। तो two upon A minus B बराबर है माइनस सेवन अपॉन माइनस, यहाँ माइनस माइनस कैंसिल भी हो जाएगा, तो ये माइनस माइनस मान लीजिए कैंसिल हो गया तो दोनों में बराबर में नहीं लिखना पड़ेगा। यहाँ भी माइनस माइनस कैंसिल हो गया, three A plus B minus two. तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, टू, अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, दो का गुणा किसके साथ हो जाएगा, इसके साथ three A plus B minus two के साथ, और यहाँ सेवन का गुणा हो जाएगा ए माइनस बी के साथ। तो इसको भी हल करिए, तीन दूनी छः, A plus two B minus four equal to seven A minus seven B, ठीक। अब यहाँ पर इसको पक्षांतरित करके हल करते हैं तो यहाँ सिक्स ए है, यहाँ पर इस तरफ जाएगा six A minus seven A plus two B है, यहाँ इस तरफ लेके आएंगे तो प्लस सेवन बी हो जाएगा, minus four equal to zero, यानी यहाँ पर माइनस ए और ये सात दो नौ, नाइन बी और minus four equal to zero. तो क्या प्राप्त हो जाएगा बच्चों, अगर हम इसमें से माइनस चिन्ह हटा दें तो ए माइनस नाइन बी, ठीक है, और plus four equal to zero या A minus nine B equal to minus four. समीकरण ये हमारा कौन सा हो गया, तीसरा समीकरण हो गया बच्चों। अब जो है, अब इसी तरीके से हमें क्या करना है, इसी तरीके से अब इसको और इसको बराबर करना है, यानी three upon A plus B बराबर है seven upon three A plus B minus two.
मल्टीप्लाई हो जाएगा, तीन का गुणा होगा three A plus B minus two equal to seven into A plus B. तीन त्रिकाई नौ A plus three B minus तीन दूनी छः equal to seven A plus seven B. हल करिए इसको, nine A minus seven A plus three B इधर आएगा तो minus seven B minus six equal to zero, तो इसमें से गया तो माइनस ए और यहाँ पे माइनस फोर बी, ठीक है, minus six equal to zero, minus चिन्ह सबसे हट जाएगा तो क्या आ जाएगा हमारे पास में बच्चों, ये हो जाएगा नाइन ए में से सेवन ए गया तो यहाँ पर बच्चों टू ए आएगा, ठीक है, two A, two A minus four B. अब, अब इसको हल करेंगे बच्चों तो क्या आ जाएगा, two A minus four, two सब में से कॉमन दिख रहा है तो कोई बात नहीं, मैंने नहीं लिया है, इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पे सिक्स इस तरफ आ जाएगा, यानी A minus two B equal to three, ठीक है, ये तीसरा समीकरण हो गया, ये हमारे पास में चौथा समीकरण हो गया। अब ये दोनों समीकरण जो हुए हमारे पास प्राप्त हुए हैं, इसमें से किसी भी समीकरण में से बच्चों घटा देंगे, तीन में चार को घटा दीजिए या चार में तीन को घटा दीजिए, तो समीकरण तीन में से, क्योंकि ए का गुणांक देखिए एक जैसा है ना, तो घट जाएगा तो ए हट जाएगा हमारे पास से, तो हमारे पास बी का मान प्राप्त हो जाएगा। समीकरण तीन में से चार को घटाने पर, आइए घटाते हैं, तो A minus nine B minus A और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू बी इक्वल टू हो जाएगा माइनस फोर और माइनस थ्री, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ए से ए कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या नाइन बी माइनस में है तो minus seven B equal to क्या जाएगा minus seven, B equal to हो जाएगा माइनस सेवन अपॉन सेवन, यानी क्या माना जाएगा बी इक्वल टू वन, यानी बी इक्वल टू क्या हो गया हमारे पास में वन प्राप्त हो गया। अभी इस बी का मान बच्चों किसी भी समीकरण में चाहे तीन में रख दीजिए चाहे चार में, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बी का मान समीकरण <clears throat> यहाँ लिख दे रहा है, यहीं पे लिखते हैं, अच्छा बी का मान समीकरण तीन में रखने पर, ठीक, अब तीन में मान रखते हैं हम, तो क्या प्राप्त हो जाएगा A minus nine into one equal to minus four, तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा माइनस फोर प्लस नाइन, तो ए इक्वल टू क्या जाएगा बच्चों, एक नौ में से चार गया पाँच, पाँच चार नौ होता है, तो ए का मान हमारे पास कितना प्राप्त हो गया पाँच प्राप्त हो गया। इस तरीके से ए का मान और बी का मान हमें प्राप्त हो गया। यही ज्ञात करना था हम लोगों को, ए और बी के मानों, किन मानों के लिए रैखिक समीकरण के योग अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, तो ए और बी का हम लोगों को मान प्राप्त हो गया है। आप लिख दीजिएगा अतः ए का मान फाइव व बी का मान एक होगा।
बच्चों, अब इसका सेकंड पार्ट दिया हुआ के के किस मान के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म का कोई हल नहीं है। Two x plus y equal to one और two k minus one x plus k minus one into y equal to two k plus one. यानी के के किस मान के लिए जो है निम्न रैखिक समीकरण के युग्म का कोई हल नहीं है। तो कोई हल नहीं है, इसके लिए क्या प्रतिबंध हम लोगों ने पढ़ा है बच्चों? कोई हल नहीं है, इसके लिए हम लोगों ने पढ़ा था, तीन स्थितियां थी हमारे पास बच्चों। <clears throat> तो इसमें कोई हल नहीं के लिए a one upon a two बराबर होना चाहिए b one upon b two के, लेकिन वो c one upon c two के बराबर नहीं होगा, तब इस स्थिति में जो है कोई भी हल प्राप्त नहीं होगा। तो चलिए आइए देखते कैसे करेंगे बच्चों। अब हम इसमें क्या करेंगे कि three x plus y minus one equal to zero और two k minus one into x plus k minus one into y minus में आ जाएगा two k plus one equal to zero. Zero के बराबर कर दिया, समीकरण एक हो गया, दो हो गया, व्यापक समीकरण से तुलना कर दीजिए। तो व्यापक व्यापक समीकरण कौन से हमारे a one x plus b one y plus c one equal to zero व a two x plus b two y plus c two equal to zero से तुलना करने तुलना करने पर, ठीक है। अब आप तुलना करिए तो ए वन बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, तो ए वन बराबर बच्चों आ जाएगा थ्री, बी वन बराबर क्या आ जाएगा वन और सी वन इक्वल टू कितना आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। और इसी तरीके से ए टू बराबर क्या आ जाएगा, ए टू ए टू बराबर two k minus one, b two बराबर क्या आ जाएगा के माइनस वन और यहाँ पे सी टू बराबर क्या आ जाएगा minus two k minus one, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब इसके लिए जो हमारा प्रतिबंध है कि समीकरण युग्म का कोई भी हल नहीं होगा, तो हमारे लिए प्रतिबंध क्या है, समीकरण युग्म का कोई हल तब नहीं होगा जब, अब क्या हमारी शर्त थी कि a one upon a two बराबर हो b one upon b two के, लेकिन c one upon c two के बराबर ना हो, ठीक है। ये शर्त हम लोगों ने अभी अभी देखी। अब इसको आ, हम हमें बस कुछ नहीं करना, बस मान रख लेना है बच्चों, और आप मान रखेंगे तो आ जाएगा three upon two k minus one equal to one upon k minus one equal to minus one upon minus two k minus one, minus minus cancel हो जाएगा, ठीक है। अब इसकी तुलना एक बार इससे कर देंगे बच्चों यहाँ पर टू के प्लस वन था, यहाँ पर सी टू की जगह टू के प्लस वन आएगा, यहाँ पर भी वन हो जाएगा। ठीक, अब क्या करना है बच्चों, इसकी तुलना जो है इसके साथ करके हम देखते हैं तो three upon two k minus one बराबर वन अपॉन के माइनस वन दिया हुआ है, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो तीन का गुणा के माइनस वन के साथ होगा बराबर इसका गुणा होगा तो टू के माइनस वन हो गया। यहाँ पर हल करेंगे, यहाँ पर three k minus three equal to two k minus one, three k में से टू के गया, क्या आ जाएगा बच्चों, three k minus two k equal to हो जाएगा, इस तरफ जाएगा ये तो माइनस वन, यहाँ जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, तो यहाँ पर के इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री के या माइनस वन, यहाँ माइनस थ्री तो माइनस थ्री हो जाएगा, के इक्वल टू आ जाएगा तीन में से एक गया दो, तो के का मान हमें ज्ञात करना था बच्चों, तो के का मान हमें प्राप्त हो गया है, के का के इक्वल टू क्या होगा बच्चों, टू हो जाएगा। तो अभी इसके आगे बच्चों अब तीसरा इसका क्वेश्चन है बच्चों, निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म को प्रतिस्थापन एवं वज्र गुणन विधियों से हल कीजिए, किस विधि को आप अधिक उपयुक्त मानते हैं। तो दोनों मेथड बच्चों आप लोगों ने पढ़े हैं, किस तरीके से इनको हल करना है। तो ये आपका होमवर्क है क्वेश्चन नंबर तीन, आप एक बार प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिएगा और एक बार वज्र गुणन विधि के वज्र गुणन विधि के द्वारा आप इस सवाल को हल करिएगा, ठीक है। प्रतिस्थापन विधि में बच्चों क्या करना है आपको, मान लीजिए ये पहला समीकरण है हमारा, ये दूसरा समीकरण है, तो इसमें से यक्स का मान निकालेंगे कितना आ जाएगा, nine minus five y upon eight. तो यक्स का मान जो आएगा उसे हम दूसरे समीकरण में रख देंगे और समीकरण जो दूसरे समीकरण में रखेंगे तो हमारे पास में y का मान प्राप्त हो जाएगा और जो मान प्राप्त होगा उसे वापस हम समीकरण एक में रख देंगे तो हमारे पास यक्स का मान भी ज्ञात हो जाएगा। और वज्र गुणनखंड विधि में क्या करना है बच्चों, इसकी व्यापक समीकरण a one x plus b one y plus c one equal to zero और a two x plus b two y plus c two equal to zero से तुलना करना है और उसके बाद जो एक्स अपॉन वाई अपॉन और वन अपॉन वाला जो विधि अभी हम लोगों ने पढ़ी है उसके द्वारा इस समीकरण को हल करना है। तो ये दोनों विधियों से आप हल कीजिए और किस विधि को आप उपयुक्त मानते हैं, तो इसके लिए दोनों विधियाँ जो है वो अधिक उपयुक्त हैं। तो ठीक है बच्चों, इसके बाद आज के लिए बच्चों बस इतना ही और इसके बाद के क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। और बच्चों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और दूसरे बच्चों को शेयर भी कीजिए। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया बच्चों तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि आपको नए वीडियोस मिलते रहें। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।